नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने जा रहे हैं UPI ATM के बारे में, जो कि कार्डलेस एटीएम है। इसमें कार्ड की बिल्कुल भी आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। आप जो है यूपीआई से जिस तरह से पेमेंट करते हैं कहीं पे, उसी तरह से इस एटीएम से आप जो है कैश विड्रॉल कर सकते हैं। और आपको बता दें दोस्तों कि इस एटीएम को जो है वाइट लेबल एटीएम भी कहा जाता है। वाइट लेबल एटीएम का मतलब ये है कि इसमें कार्ड की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। आप जो है यूपीआई के माध्यम से कैश विड्रॉल कर सकते हैं। और इसको जिस कंपनी ने बनाया है वो एक जापानी कंपनी है जिसका नाम हिटैची है। और इस कंपनी का collaboration National Payment Corporation of India के साथ में हुआ है। और आपको बता दें दोस्तों कि National Payment Corporation of India जिसने यूपीआई को जनरेट किया है, यूपीआई को बनाया है, तो उसके साथ में इसका कोलैबोरेशन हुआ है। और ये जो है वाइट लेबल एटीएम के नाम से जाना जाता है, जिसमें कार्ड की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। तो दोस्तों इसमें क्या-क्या खासियत है वो सारी चीज़ें आपको हम बताएंगे और इसके क्या लाभ हो सकते हैं और क्या इसमें दिक्कतें आ सकती हैं, सारा कुछ आपको बताने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करना। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए आपको हम बताते हैं किस तरह से ये वर्क करता है और क्या इसकी टर्म एंड कंडीशन है। तो दोस्तों आपको बताते हैं कि जिस तरह से एटीएम वर्क करता है उसी तरह से एटीएम की तरह ही ये भी दिखता है, बिल्कुल सेम टू सेम एटीएम की तरह होता है। लेकिन इसमें जो है कार्ड की आपको आवश्यकता नहीं पड़ती है, ये कार्डलेस है। केवल आप जो है यूपीआई के माध्यम से इससे कैश विड्रॉल कर सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इससे जो है आप अपने कार्ड डिटेल को चोरी होने से बचा सकते हैं। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि कहीं पे अगर आप एटीएम पे जाते हैं, पैसे निकालते हैं, तो आपको सावधानी रखनी पड़ती है कि कहीं आपके कार्ड की क्लोनिंग ना हो जाए और फ्रॉड करने वाले आपके कार्ड का डिटेल चोरी ना कर लें। तो आपको इससे बचत हो जाएगी। आप कहीं भी विड्रॉल कर सकते हैं कैश को और आपके कार्ड की डिटेल किसी को पता नहीं चलेगी, क्योंकि इसमें जो है आप यूपीआई से कैश विड्रॉल करेंगे। जैसे कि आप कहीं भी क्यूआर स्कैन करते हैं और पेमेंट करते हैं, उसी तरह से ये भी वर्क करता है। इस एटीएम को जब आपको यूज़ करना होगा तो सबसे पहले आपको पेमेंट सेलेक्ट करनी होगी, कितना पेमेंट आपको विड्रॉल करना है। आप पेमेंट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद में उस एटीएम में आपको एक क्यूआर कोड दिखेगा, उस क्यूआर कोड को अपने यूपीआई से स्कैन करना है और जिस तरह से पेमेंट करते हैं उसी तरीके से आपको अपना पिन डालना है। पिन डालने के बाद पेमेंट आपका कंफर्म हो जाएगा और कंफर्म होने के बाद उस एटीएम से कैश विड्रॉल हो जाएगा।
तो दोस्तों ये तरीका है, इस तरह से आप जो है कार्डलेस एटीएम से कैश विड्रॉल कर सकते हैं। और कितना विड्रॉल कर सकते हैं उसकी लिमिट क्या है, तो आपको बता दें कि इसमें टेन थाउजेंड रुपीज़, दस हज़ार रुपये जो है आप एक बार में विड्रॉल कर सकते हैं। और आपको बता दें कि अगर कोई आपको समस्या आती है विड्रॉल करने में, आपने पेमेंट कर दिया, आपके अकाउंट से कट गया और उसके बाद जो है आपका पेमेंट एटीएम से नहीं निकला, कैश नहीं विड्रॉल हुआ, तो आपको क्या करना होगा, आपको अपने यूपीआई पे अपने बैंक में शिकायत करनी है। और जो है आपके ट्रांजैक्शन फेल्ड होने की कंडीशन में जो भी प्रॉब्लम आई है उसको आपका यूपीआई, आपका बैंक सॉल्व करेगा। और दोस्तों आपको बता दें कि भविष्य में जितने भी एटीएम हैं, जितने भी बैंक कार्यरत हैं, सारे जो है ये सुविधा ला सकते हैं, क्योंकि यूपीआई यूज़ में बहुत ज़्यादा है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यूपीआई का यूज़ करते हैं और इससे फ़ायदे हैं कि आप जो है अपने कार्ड डिटेल को चोरी होने से बचा सकते हैं, क्योंकि कार्ड स्किमिंग की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। इसमें आपके कार्ड डिटेल की चोरी होने की संभावना ना के बराबर है। तो यूपीआई का यूज़ भविष्य में बहुत ज़्यादा होने वाला है और हर एटीएम पे आपको हो सकता है कि ऐसी सुविधा मिल जाए। और दोस्तों आपको बता दें कि बीओबी बैंक ने 8 सितंबर को ऐसी घोषणा की है कि वो अपने 6000 एटीएम पे यूपीआई कैश विड्रॉल करने का ऑप्शन देने वाली है। तो दोस्तों भविष्य में यूपीआई कैश विड्रॉल का ऑप्शन आपको लगभग हर एटीएम पे मिल जाएगा और इससे बहुत ही आसानी होने वाली है। आपको कार्ड लेकर घूमने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपका फ़ोन आपके पास में होना चाहिए और लगभग सभी लोग जो है अपने पास में अपना मोबाइल रखते हैं। और ये जो है एंड्रॉयड बेस्ड पे काम करता है। एंड्रॉयड पे जो आप यूपीआई यूज़ करते हैं उसके द्वारा जो है कैश विड्रॉल कर पाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको इस तरह के इन्फॉर्मेटिव अपडेट वाले वीडियो मिलते रहेंगे। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।